आइए बच्चों अब हम लोग 14 क्वेश्चन करते हैं, देखते हैं 14 क्वेश्चन क्या है। How many multiple of 4 lie between 10 and 250। तो 10 एंड 250 के बीच में 4 के कितने मल्टीपल लाई करेंगे आपको ये बताना है। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको एक दो वर्ड्स को माइंड करना होगा कि यहाँ पर लिखा गया है लाई बिटवीन। लाई बिटवीन का मतलब हुआ कि आपके पास दो वैल्यूज दे दी गई है, मिनिमम एंड मैक्सिमम। तो ये एक तरह से एक रेंज है। तो 10 एंड 250, तो 10 एंड 250 के बीच में लाई करना चाहिए। तो 10 एंड 250 के बीच में अगर लाई करेगा तो कहाँ पर लाई करेगा, क्या 10 इंक्लूड होगा? और 10 इंक्लूड वैसे भी नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि यहाँ पर लिखा है मल्टीपल ऑफ 4, तो 10 4 का मल्टीपल तो है नहीं, तो 10 अगर 4 का मल्टीपल नहीं है तो डेफिनेटली 10 इंक्लूड नहीं होगा। लेकिन बाय the way आपको अगर थोड़ा सा ट्रिकी किया जाता है, मतलब आपको ट्रिकफुली प्ले किया जाता है कि यहाँ पर अगर आपको 12 दे देता तो क्या आप 12 को लेते? कभी नहीं लेते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है बच्चों बिटवीन, तो बिटवीन का मतलब हुआ कि जो भी नंबर यहाँ पर होगा उसके बाद वाले से स्टार्ट होगा और जो भी यहाँ होगा उसके पहले वाले। अब यहाँ पर आपको 4 का मल्टीपल दिया जा सकता है, जैसे 240, ये 260, आप सभी को पता है कि ये 4 से डिविजिबल नंबर है। तो क्या आप उसको लेंगे? आप उसको कभी भी नहीं लेंगे, नहीं तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 4 क्या होगा। पहले तो हमें ये पता करना होगा, तो फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 4 क्या होगा। फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 4 12 होगा। क्या होगा बच्चों? फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 4 12 होगा। इसी तरह से मैं क्या एपी बना सकता हूँ, तो 12, 12 के बाद 4 ऐड करेंगे, क्योंकि मल्टीपल ऑफ 4 आपको कब मिलेंगे, 4 ऐड करने से, तो 12 के बाद 16 हो जाएगा, 16 के बाद क्या हो जाएगा 20। अब हमारे लिए चैलेंजिंग ये कि लास्ट वाला मल्टीपल कैसे पता करेंगे। तो इसके लिए मैंने जैसे 14 क्वेश्चन के पहले 13 क्वेश्चन अगर आपने देखा हो तो उसमें बहुत ही डिटेल से बताया, अगर आपने वो नहीं देखा है तो वो देख सकते हैं, जहाँ पर आपको मैंने डिटेल से बताया कि कैसे आप फर्स्ट एंड लास्ट नंबर को फाइंड करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन में। तो 240 को क्या करेंगे बच्चों, 4 से डिवाइड कर देंगे, सॉरी 250 को 4 से डिवाइड करेंगे, तो 4 सिक्स आई थिंक 24 होगा और 1 0, तो 4 टू ज़ा कितना हो जाएगा 8, तो यहाँ पे बच्चों कितना बचेगा, 2 बच जाएगा। और यहाँ पर अगर 2 बच जाएगा तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स अगर ये 2 कम होता तो 4 से डिवाइड हो जाता, क्योंकि 250 के आगे जाने का ऑप्शन नहीं है।
तो अगर हमें आगे जाना होता तो 4 एंड 2 का डिफरेंस ऐड करते, जैसा कि मैंने 13 क्वेश्चन में आपको बताया कि इन दोनों का डिफरेंस ऐड करते। लेकिन अगर हम आगे अब नहीं जा सकते हैं, तो आगे अगर हम नहीं जा सकते हैं तो हमें इसके पहले रहना है। तो जो भी रिमाइंडर आ रहा है, अगर ये वैल्यू उससे उतनी कम होती, यानी ये दो कम होती, तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाता है, क्योंकि उस केस में रिमाइंडर क्या हो जाता, जीरो हो जाता। तो डेफिनेटली स्टूडेंट्स जो नेक्स्ट नंबर होगा, दैट मीन्स लास्ट नंबर, वो 250 माइनस जो भी रिमाइंडर आएगा उसको करने से मिलेगा, यानी कितना होगा बच्चों, 248 हो जाएगा। तो मैं ये कह सकता हूँ कि ये आपके बाद यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, 248 आ जाएगा। अब आपको हाउ मेनी पता करना है, यानी कि यहाँ से यहाँ तक टोटल कितने नंबर हैं, तो आप लेट कर लेंगे कितने नंबर हैं, एन टर्म्स हैं या एन नंबर है। इसमें आपको कोई भी दिक्कत है क्या? नहीं होगी, आई होप। मैंने एक एक चीज़ को क्लियर कर दिया। फर्स्ट मल्टीपल ऑफ 4 जो 10 और 250 के बीच में आएगा फर्स्ट मल्टीपल, वो क्या होगा, 12 होगा। लास्ट वाला कैसे निकालना है ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया कि यहाँ पर रिमाइंडर जो भी आएगा उसको आपको इससे माइनस करना है, क्योंकि रिमाइंडर हमें ज़ीरो चाहिए होगा। अब मान लीजिए एन टर्म है, तो अब मुझे एक सिंपल सी चीज़ बताइए कि ए कितना है, 12 है, ए एन कितना है, 248 है, और अच्छा डी कितना होगा, 4 होगा। इतना बात क्लियर है आपको, इतनी चीज़ क्लियर है। तो बच्चों बस हम यूज़ करेंगे ए एन बराबर A plus N minus one into D. तो ए एन दो फोर एट बराबर ए बारह N minus one into D, D कितना है, 4। तो 248। अब इसको क्या करना है, सॉल्व करना है, तो 12 को इधर लेकर के आएंगे पहले, तभी आप सॉल्व कर सकते हैं। और ये हो जाएगा बच्चों 4 into N minus one. Two forty eight minus twelve यानी टू थर्टी सिक्स बराबर फोर एन माइनस वन। आगे सॉल्व करेंगे, two thirty six divided by four बराबर आ जाएगा एन माइनस वन के। क्या ये चीज़ क्लियर है बच्चों? तो 4 से डिवाइड कर दीजिए, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी बच्चों, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, तो फिफ्टी नाइन बराबर एन माइनस वन। तो एन कितना आएगा बच्चों, फिफ्टी नाइन प्लस वन, यानी एन कितना आ जाएगा, 60 आ जाएगा। क्या आपको ये चीज़ क्लियर हो रही है कि एन यहाँ पर क्या आ जाएगा, 60 आ जाएगा।
तो बच्चों आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। मैं आपको फिर से एक बार ब्रीफ कर देता हूँ लास्ट में जाते जाते कि फर्स्ट नंबर फाइंड करेंगे, लास्ट नंबर फाइंड करेंगे जो इस रेंज में आएगा, फिर आपका कॉमन डिफरेंस आपको पता है कि 4 के मल्टीपल है, यानी कि हर एक नंबर 4 के डिफरेंस पे होगा, तो कॉमन डिफरेंस क्या आ जाएगा, 4 आ जाएगा। वैसे भी आप देख सकते हैं 16 एंड 12 का डिफरेंस क्या है, 4 है। फिर यूज़ करेंगे एनथ टर्म का फॉर्मूला, आप लेट कर लेंगे कि there are total n terms. तो अगर किसी भी एपी में टोटल एन टर्म्स हैं तो लास्ट वाली जो टर्म होगी वो क्या होगी, ए एन होगी। तो मैं कह सकता हूँ कि जो ए एन है वो 248 है, तो 248 ए एन हो जाएगी। और ए कितना है, 12 है, ए 12 कर दिया हमने क्योंकि फर्स्ट टर्म जो हमारी मिलेगी वो 12 मिलेगी। और डी बच्चों कितना है, 4 है। तो इसके बाद हमने सिंप्लीफाई करना है और कुछ नहीं करना। तो बच्चों ये आपका क्वेश्चन नंबर 14 कंप्लीट हो गया है, आप इसको नोट कर लीजिए। आइए स्टूडेंट्स हम लोग फिफ्टींथ क्वेश्चन करते हैं। For what value of n are the nth term of two A P 63, 65, 67 and there is second A P 3, 10, 17, और इसका क्या होगा, इक्वल होगा। दैट मीन्स कि यहाँ पर जो दोनों की nth term है, there are two A Ps given and दोनों की nth term को क्या करना है, इक्वल करना है। तो ऑब्वियस सी चीज़ है स्टूडेंट्स, दोनों की nth term को आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले लिखना पड़ेगा। तो मैं दोनों ए पीस का सबसे पहले ए एंड डी फाइंड कर लेता हूँ, क्योंकि nth term के लिए ए एंड डी आपको पता होना चाहिए। तो फॉर द फर्स्ट एपी या फॉर द एपी आप ऐसे लिख सकते हैं, फॉर एपी, कौन सी एपी हम ले रहे हैं, पहली एपी यानी 63, 65, 67 डैश डैश डैश, ठीक है। A N will be the A N या फिर A N equal to A plus, अब सबसे पहले यहाँ पर डी फाइंड कर लेता हूँ, तो डी कितना होगा बच्चों, 65 माइनस 63 यानी 2 आ जाएगा। और ए आपको पता है यहाँ पे 63, तो क्या ए एन लिख सकते हैं, तो ए एन डी आपको पता चल गया है, तो मैं ए एन को लिख सकता हूँ। ए एन क्या होगा, A plus N minus one into D, यानी 63 plus N minus one into D कितना है, हमने अभी निकाला 2, तो ये ए एन होगा फर्स्ट एपी के लिए। Okay, for second AP, for AP कौन सी, सेकेंड वाली, और सेकेंड वाली क्या है बच्चों, 3 10 17 dash dash dash, A N will be, अच्छा डी निकाल लेते हैं पहले, तो डी होगा 10 माइनस 3 यानी 7, ठीक है।
ए क्या होगा, 3 होगा। ओके, तो इसके लिए ए एन क्या होगा, आप कह सकते हैं कि ए एन होगा a plus n minus one into D, यानी ए कितना है आपका 3 है, तो there is a three plus n minus one into D कितना है, 7 है। तो ये इस ए पी के लिए ए एन था, ये वाली ए पी के लिए, और ये वाला जो ए एन है वो इस ए पी के लिए, और दोनों इक्वल है। तो according to question both A N are equal, क्योंकि बच्चों ए एन इक्वल होगा तभी आप एन की वैल्यू को फाइंड कर पाएंगे। तो both A N are equal, तो बोथ ए एन को हम इक्वल कर देंगे, यानी ये ए एन इसकी इक्वल है, यानी एल एच एस इक्वल है तो आर एच एस भी क्या होंगी, इक्वल होंगी, यानी 63 plus n minus one into दो बराबर 3 plus n minus one into seven. इतनी चीज़ क्लियर है बच्चों, आप एक बार इतना नोट कर लीजिए, फिर हम लोग यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। तो कांस्टेंट को मैं एक तरफ ले सकता हूँ, तो 3 को मैं इधर ले आता हूँ, तो 63 माइनस 3 और n minus 1 को उधर ले जा सकते हैं, तो उधर बचेगा बच्चों n minus one into seven minus n minus one into two. तो 63 माइनस 3 यानी 60 बराबर, यहाँ से n minus 1 आप बाहर ले सकते हो, 7 माइनस 2 बचेगा। ये जो सॉल्व करने का एक तरीका है, आप कैसे भी कर सकते हैं, आप डायरेक्ट भी मल्टीप्लाई इस वाले स्टेप में भी करके जो भी टर्म्स हैं उनको लेकर कर सकते हैं। तो 60 n minus one into seven minus two कितना होगा बच्चों, 5 होगा। तो 65 नीचे आ गया n minus 1, तो 60 को 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 वन जा 5, 5 टू जा 10 बराबर n minus 1। तो n कितना आ जाएगा, 13 आ जाएगा। n कितना आ गया, 13 आ गया। तो बच्चों n की जो वैल्यू है फाइनल, यानी कि जो n की वैल्यू ही पूछी गई थी I think, तो थर्टींथ term के लिए क्या होगी, दोनों की टर्म्स इक्वल होंगी। ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर 15, आप इसको नोट कर सकते हैं। तो आइए बच्चों 16 क्वेश्चन देखते हैं। Determine the AP whose third term is 16 and the seventh term exceeds the fifth term by 12। तो बच्चों लैंग्वेज थोड़ी सी टेक्निकल है जो सेकंड पार्ट है इसमें, तो वो आपको समझना पड़ेगा, केयरफुल रहना थोड़ा सा आपको बेसिकली यहाँ पर, और बाकी कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर। तो पहली स्टेटमेंट जो दी गई है वो तो सिंपल है कि डिटरमाइन द एपी, यानी एपी को फाइंड करना है, हुज थर्ड टर्म इज 16, यानी थर्ड टर्म आपको गिवन है 16। तो यू कैन सी कि थर्ड टर्म 16 का मतलब टेक्निकली मैथमेटिकली क्या होगा, ए थ्री कितना है, 16 है। इतनी बात तो हमें समझ में आ गई, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके बाद दिया गया है and the seventh term exceeds the fifth term, यानी कि जो सेवेंथ टर्म है वो 12 ज़्यादा है, 12 से एक्सीड कर रही, सॉरी फिफ्थ टर्म से 12 एक्सीड कर रही। यानी मैं ये कह सकता हूँ बच्चों कि जो सेवेंथ टर्म है यानी ए सेवन, क्या वो ए फाइव यानी फिफ्थ टर्म से 12 ज़्यादा है, यही कहना चाहता है। अगर आपने इन दोनों इक्वेशन को लिखने में सक्सेसफुल हो गए तो डेफिनेटली अब इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। आपके पास दो इक्वेशन है बच्चों, एक इक्वेशन ये है और एक इक्वेशन ये है, और आपको एपी फाइंड करने के लिए सिर्फ दो ही चीज चाहिए, फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस। अगर आपको कॉमन डिफरेंस पता है और फर्स्ट टर्म पता है तो आप कोई भी एपी फाइंड कर सकते हैं। कोई भी एपी मीन्स कि जो भी उसका फर्स्ट टर्म होगा और कॉमन डिफरेंस के अकॉर्डिंग इस टर्म में वो वैल्यू ऐड होती जाएगी, तो वो क्या होगा, एपी होगा। तो आइए बच्चों अब हम लोग इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो दो चीज़ें आप लेट कर लीजिए बच्चों। सबसे पहले लेट की फर्स्ट टर्म क्या है, ए है, एंड कॉमन डिफरेंस डी है। दो चीज़ें क्लियर है। अगर कॉमन डिफरेंस डी है तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन बच्चों ये इक्वेशन को हम कन्वर्ट कर सकते हैं ए एंड डी की फॉर्म में। ए सेवन क्या होगा, A plus six D equal होना चाहिए ए फाइव प्लस ट्वेल्व, यानी कि ए प्लस फोर डी और प्लस में क्या होगा ट्वेल्व, तो ए से ए क्या होगा कैंसिल आउट, सिक्स डी और फोर डी है तो इधर आएगा बच्चों six D minus four D, तो टू डी बराबर बारह, तो डी हो जाएगा बारह अपॉन में दो, सिक्स टाइम्स कट जाएगा तो डी की वैल्यू क्या आ जाएगी सिक्स। और अगर d हमें सिक्स मिल चुका है तो ये इक्वेशन हमें क्या दे देगी, a की वैल्यू को दे देगी। ए थ्री क्या होगा, a plus two D बराबर, तो ए प्लस दो इंटू डी कितना है सिक्स बराबर सिक्सटीन, तो A plus twelve equal to sixteen, तो A is equal to sixteen minus twelve, तो ए कितना आ जाएगा फोर। तो ए फोर है और डी कितना है सिक्सटीन है। ए फोर है और डी सिक्स है। तो एक बार इतना नोट कर लीजिए, फिर हम लोग एपी को लिखेंगे, ऊपर इरेज करूंगा, then I will write the AP, क्या एपी होगी। तो एक बार मैं इसको आप I hope आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, फिर नोट कर लेंगे इसका। तो हेंस एपी will be, आप मुझे बताइए एपी क्या होगी। आप कहेंगे सर एपी क्या होती, A, A plus D, A plus two D, तो ए हमारा फोर है, then ए प्लस डी क्या होगा, ए प्लस डी होगा फोर प्लस सिक्स यानी टेन, then आपको डी ऐड करते जाना तो सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन में सिक्स ऐड करेंगे तो कितना आएगा, फिर सिक्स ऐड करेंगे, तो इस तरह से आप एपी को फाइंड कर सकते हैं। तो ये एपी हो जाएगी आपकी। Finally sixteen question we have done, तो सिक्सटीन आप नोट कर लीजिए बच्चों। तो आइए स्टूडेंट्स हम लोग सेवनटीन क्वेश्चन देखते हैं आपकी फाइव पॉइंट टू exercise का। Find the twentieth term from the last term of AP. अब बच्चों यहाँ पर आपको देखना है कि ये क्वेश्चन स्पेशल क्यों है, because students यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक वर्ड लिखा गया है from the last. From the last का मतलब क्या हुआ कि लास्ट से आपको ट्वेंटियथ टर्म निकालनी है। अभी तक आप क्या करते थे, स्टार्टिंग से निकालते थे, तो स्टार्टिंग से अगर आप यहाँ पे निकालोगे बच्चों तो ये क्वेश्चन फिर आपका सही नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे फ्रॉम the last और जो फॉर्मूला हमें पता होता है वो तो स्टार्टिंग से पता होता है। आपने कभी ऐसा थोड़ी अप्लाई किया है। मान लीजिए कोई भी एपी है, उसकी कई सारी टर्म्स हैं, तो आप ए तो इसको लेते थे और फिर जो भी निकालनी होती थी उस टर्म को निकालते थे और यहाँ पे आप डिफरेंस को फाइंड करते थे, यही करते थे। लेकिन बच्चों यहाँ पे आपसे ये पूछा गया है कि लास्ट से ट्वेंटियथ टर्म कौन सी होगी, तो स्टार्टिंग से वो क्या होगी हमें नहीं पता है। तो बच्चों ऐसे क्वेश्चन में क्या करना होता है, आपको एपी को रिवर्स करना होता है और फिर आगे सॉल्व करना होता है। तो अब क्या करेंगे आप बच्चों, जो एपी दी गई है उसको आप देखेंगे सबसे पहले और फिर देखने के बाद रिवर्स करेंगे, यानी थ्री एट थर्टीन के बाद आपका लास्ट टर्म क्या दिया गया है, टू फिफ्टी थ्री दिया गया है। तो थ्री एट थर्टीन इन सबको अगर मैं रिवर्स करके लिखूं तो जो लास्ट वाली टर्म है वो क्या होगी, फर्स्ट हो जाएगी, यानी टू फिफ्टी थ्री।
अब मुझे बताइए 253 के बाद अगर मुझे रिवर्स करके नेक्स्ट टर्म को लिखना है तो मुझे पता है ये 5 से इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि 3 और 8 में 5 ऐड हो रहा है, फिर 8 में 5 ऐड हो रहा है, 13। यानी कि अगर मैं फॉरवर्ड एपी की बात करूं तो उसमें डिफरेंस 5 का है, तो यानी कि इससे जो पहले वाला नंबर होगा वो यहाँ पर नेक्स्ट होगा, तो वो उसमें कितना वैल्यू कम होगा, तो 5 ही कम होगा, तो 253 में 5 आप क्या करेंगे कम, तो कितना आएगा 248। इस तरह से लास्ट में क्या हो जाएगा आपका 8 एंड 3 आ जाएगा। तो अब आपको पता है कि अगर हमने इसको रिवर्स कर दिया तो ये मेरा लास्ट है, जो ओरिजिनल क्वेश्चन है उसमें ये लास्ट है, और अगर मैं इसको फर्स्ट मान लूँ और यहाँ से मैं ट्वेंटियथ टर्म को फाइंड कर लूँ तो ट्वेंटियथ टर्म यहाँ पर कहीं आएगी, सपोज करिए ट्वेंटियथ, तो बस यहाँ पर डिफरेंस क्या आ जाएगा बच्चों, जो डी होगा वो निगेटिव हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये एक डिक्रीजिंग एपी हो चुकी है, तो 248 माइनस 253, क्योंकि डी क्या होता है ए टू माइनस सेवन, तो कितना आ जाएगा माइनस फाइव आ जाएगा। अब मुझे पता है जो ए होगा वो कितना होगा 253 होगा। क्या ये चीज़ क्लियर है? तो मुझे ट्वेंटियथ टर्म निकालना है, यानी ए ट्वेंटी, तो ए प्लस ट्वेंटी माइनस वन इंटू में क्या आएगा डी, तो ए ट्वेंटी। अब हम वैल्यूज़ को रख देते हैं बच्चों 253, ए की वैल्यू कितनी है 253। अब हमारे लिए ए क्या हो गया, क्योंकि लास्ट से पूछा गया है, तो 253 प्लस 19 इंटू डी कितना है माइनस फाइव है, तो बच्चों 253 और 19 फाइव जा, 19 की टेबल आनी चाहिए, 19 फाइव जा क्या होगा बच्चों 95 हो जाएगा। तो 820 आपको निकालना है, 253 माइनस 95 ये आप लोग कर लेंगे, 13 में से 5 तो बच्चों 8, और यहाँ पर 24 9 यानी कितना आ जाएगा 15। तो यही आपका क्या होगा प्यारे बच्चों आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन बच्चों इंपॉर्टेंट इसलिए था और स्पेशल इसलिए था क्योंकि यहाँ पे आपको पूछा गया है कि लास्ट से क्या होगी, ठीक है, आप इसको नोट कर लीजिए। तो बच्चों ये 17 क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो गया है।